Hi friends, welcome to Mangalorean Pramila vlogger channel. Friends, आज मैं सोच रही हूँ कि मैं बालों के लिए मेहंदी बनाऊँ। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है, प्याज का मैंने छिलका लिया हुआ है। देखो फ्रेंड्स, आमतौर से हम लोग प्याज के छिलका फेंक देते हैं, पर उसका बहुत यूज़फुल होता है। आज का ये वीडियो देखकर आप अब आज से प्याज का छिलका फेंकना बंद करोगे। देखिए यहाँ पे मैंने बर्तन में थोड़ा सा पानी लिया है, उस पानी में अभी थोड़ा हम लोग ये प्याज का छिलका डालेंगे। फ्रेंड्स, कभी भी प्याज का छिलका आप फेंकिएगा मत, उसमें भी बहुत ये रहता है, बहुत हम लोग को यूज़फुल होता है प्याज का छिलका, तो कभी भी मत फेंकिएगा। अभी देखिए, अभी उसमें थोड़ा सा और थोड़ा सा मैं थोड़ा पानी डाल के उसे अच्छी तरह से मैं मिक्स करती हूँ और उसे हम लोग थोड़ा गैस में चढ़ाएंगे। अभी थोड़ा पाँच मिनट उसको बॉइलिंग में रखेंगे, थोड़ा सा बॉईल होने दीजिएगा। देखो थोड़ा कलर चेंज होने तक बॉईल करेंगे। अभी थोड़ा सा लाल कलर जैसा आने लगा है, ये देखिए, ये देखिए जितना भी प्याज का जितना भी है सब सत्व निकल रहा है। देखिए अभी और भी थोड़ा हम लोग उसको करेंगे। ये देखो ये परफेक्ट है, ये इतना कलर चाहिए हम लोग को। अभी हम लोग इसको थोड़ा चालनी की मदद से छान के एक बाउल में डालेंगे ठंडा करने के लिए। ये देखिए इसका ये जो पानी है ना, इसका और भी बहुत सारा यूसेस है, मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। ये देखिए अभी यहाँ पे मैंने थोड़ा मेहंदी का पाउडर लिया हुआ है, कौन से भी मेहंदी का पाउडर ले सकते हैं Heena का। तो मेहंदी का पाउडर मैं अभी एक बाउल में डाल रही हूँ। मेहंदी जो है ना फ्रेंड्स, वो एक नेचुरल हेयर डाई की तरह काम करता है, सफ़ेद बालों को भी रंग देता है और हमारे बाल को सिल्की भी बनाता है। उसी तरह से मैंने यहाँ पे दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया हुआ है। कॉफ़ी पाउडर से हमारे बालों को बरगंडी कलर आएगा। यहाँ पे मैंने नारियल का तेल लिया है, दो चम्मच नारियल का तेल डालिएगा। ये देखिए, ये देखिए अभी यहाँ पर जो हम लोग ने ऑनियन का स्किन का जूस बनाया था उसको थोड़ा-थोड़ा डाल के हम लोग इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा डालिएगा, मिक्स कीजिएगा, फिर से बाद में फिर से थोड़ा डालिए, फिर मिक्स कीजिएगा। ये देखिए इतना अच्छा मेहंदी, आयुर्वेदिक मेहंदी प्रिपेयर होता है घर पे। आप वो डाई, केमिकल वाला डाई वो सब यूज़ करने से ये बहुत अच्छा है। ये देखिए अभी यहाँ पे आप बालों को पहला कोम करके लीजिएगा फ्रेंड्स, अच्छी तरह से बालों को कोम करके लीजिएगा। अगर आप खुद डालते रहोगे तो खुद डालिएगा। ये देखो मेहंदी यहाँ पे मिक्स करके रखा है मैंने, ये देखो ये है ना मेहंदी मिक्स करके रखने की ज़रूरत नहीं, तभी का तभी मिक्स करके हम लोग बालों में डाल सकते हैं। ये देखो थोड़ा सा बाल आप थोड़ा सा लीजिएगा, फिर बाद में ब्रश की सहायता से आप मेहंदी लगाइएगा फ्रेंड्स। अगर आ, घर पे कोई और कोई मेंबर हो आपको हेल्प करने के लिए तो उन लोग से लगाइएगा। ये देखिए आप ब्रश से भी लगा सकते हैं, नहीं तो आपको हाथों से कंफर्टेबल होता रहेगा तो हाथ से भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। ये बहुत अच्छा रेमेडी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपका बालों को बहुत स्ट्रेंथ देगा ये। मेहंदी जो है एक नेचुरल डाई की तरह काम करता है, सफ़ेद बालों को भी रंगने का काम करता है, सिल्की बना देता है। मेहंदी बालों को पोषण भी देती है, हमारे बालों को कंडीशनर करती है मेहंदी। मेहंदी एक हर्ब्स होती है, ये हमारे बालों को कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाती। मेहंदी हमारे बालों के जड़ों को पोषण भी देती है।
उसी तरह से कॉफ़ी कॉफ़ी के अंदर जो कैफ़ीन होता है, वही कैफ़ीन हमारे स्किन और बाल दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। स्किन के लिए भी कॉफ़ी पाउडर बहुत ही अच्छा रहता है फ्रेंड्स, ट्राई कीजिएगा। कॉफ़ी से बालों को अच्छा बरगड़ी कलर भी आ जाता है। उसी तरह से हम लोग ने यहाँ पे कोकोनट ऑयल यूज़ किया है। कोकोनट ऑयल का तो आपको पता है, कोकोनट ऑयल तो बहुत अच्छा है बालों के लिए और बालों को कोई नुकसान नहीं होगा। मेहंदी बालों को वॉल्यूम भी देती है। जब भी पार्टी में जाना रहता है तो हम लोग केमिकल डाइज का इस्तेमाल करते हैं बालों को रंगने के लिए, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही हानिकारक है। वो वो उसका इस्तेमाल कभी मत कीजिएगा फ्रेंड्स। बाद में जब भी आप उस, उसे इस्तेमाल करके जब भी आप हेयर वॉश करोगे ना फ्रेंड्स, तभी आपको पता चलेगा कि आपका कितने बाल झड़ रहे हैं और कितना जो बाल कम सफ़ेद था वो ज़्यादा सफ़ेद होने लगता है उससे। उससे अच्छा ये हम लोग जो घर पे हम लोग जो होम रेमेडी बनाते हैं, ऑनियन का छिलके का जूस, मेहंदी और नारियल का तेल और कलर के लिए कॉफ़ी, ये सब बहुत ही अच्छा है, नेचुरल है, ये बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा खाने पीने का भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। आंवले के सीज़न में आंवला ज़रूर खाइएगा। आंवला, आंवले से हमें बहुत पौष्टिक मिलती है हमारे बालों को। और पानी जितना हो सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा पिएगा, पानी ज़्यादा पीना चाहिए। और कभी भी हेल्थी डाइट ही रखिएगा। हेल्थी डाइट रहेगा तो हमारे बालों को, स्किन को बहुत अच्छा रहता है। आजकल बच्चों का मीन्स डाइट भी इधर उधर हो चुका है, हम हमारा भी डाइट इधर उधर हो चुका है, तो फिर हमारा जो बालों की समस्या है, बाल झड़ने का सब उससे ही होता है। तो हमारा डाइट जो है वो हेल्थी रहना चाहिए फ्रेंड्स, जितना हो सके पानी, फ्रूट्स सब खाइएगा। बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने के बहुत कारण होता है दोस्तों, उसमें से कुछ है हार्मोनियल इम्बैलेंस और कुछ रहता है हमारा खान पीन, मीन्स मैंने आपको पहले भी बताया हेल्थी डाइट रखना चाहिए। और बहुत ज़्यादा केमिकल वाला शैम्पू भी हम लोग यूज़ करते हैं ना फ्रेंड्स, डाई शैम्पू वो सब, उससे भी बाल झड़ने का प्रॉब्लम, सफ़ेद होने का प्रॉब्लम होता है। और थायराइड रहता है, जिसे थायराइड रहता है उसमें भी होता है बाल झड़ना, सफ़ेद होना। और जिसे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है उन्हें भी वही प्रॉब्लम होता है। तो इसके लिए इस सब इस का सल्यूशन है ये हम लोग का आयुर्वेदिक मेहंदी। ये आयुर्वेदिक मेहंदी आप घर पे ट्राई कीजिएगा, आपका बालों का जो भी समस्या है आपका सब समस्या दूर हो जाएगा। और बहुत ही बढ़िया रेमेडी है ये दोस्तों। सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला कर सकते हैं, आपको इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और आप इसे जस्ट तीन आप आधा घंटा रखिएगा बालों में और बाद में पानी में धोइएगा फ्रेंड्स, शैम्पू मत डालिएगा। Okay friends, bye.